पहले तो मेरे कोई खुद भी जिकीन नी था यतने पैसे क्यों दे पर हमने करके देखा उसमें हमें फैदा आप तो सभी किसान चाहरे हैं भी हम बहुत ज्यादी मिशीने होगी भी हमारे लगके में प्राइबिट होगी पहले तो कोई-कोई थी तो अब हमें हमी देख रहे है जहां तो उंचा है फिस खेट लेवल नहीं होगा उंची जगा तो पानी नहीं पहुंचा पूरा और नीचे में ज्यादा पहुंच गया तो वहां फसल मर जाती है अब तो हम जहां तक सोच रहे हैं हर सीजन पर हमें करा लेना जाए कोई हैरो फैरों उंचा कर देते हैं कोन पानी एक सार रहता है तो पानी बहुत जल्दी खेट में वह जो टाइम पीड़े कम पीड़े टाइम में वह खेट बह जाता है कहीं हुचा होता है हम काफी देर उसको उंची ठेक को भरने में लगा देते हैं तो वह टाइम भी बच जाता जी हाजे हम मारे खेत में उचा ही मेरे जो जमीन थी वो उंची नीची थी उसे मैं ने इकसार करने के लिए जानकारी लिए कि अंधी एकशार करता है और इक सार मैंने चलता है देखा तो जानकारी करी किया क्या है तो इनके कमपूटा जंद्रा है फिर मिनने अपने खेतों में लगा देखा कि बहुत पानी की पचात होती है और इससे बहुत अच्छा लाप पहुंचता है फसल भी 15 परसेंट करीब इसमें बढ़ती है मैंने खेत लेविल करने सुरू करें आसपास और किसारों के तो वहाँ जो डेटा लिए गए उसके खेत के तो उसमें पचास परसेंट तो पानी की बचत हुई हमें और 25 परसेंट इल्ड बड़ी और 25 से 30 परसेंट खर्पतवार कमाई तो फिर देखा देख फिर किसारों को फायदा लगता लगया तो पांस ताल पहले फिर हमने भी ले लिया लेने के बाद में हम भी इसका जो अच्छा फायदा उठा रहे हैं ऐसे भी कमा रहे हैं औरों के खेत भी किसार कर रहे हैं किसानों को भी बहुत फायदा हो रहा है से और इससे रोजगार मिल गया जो किसार के लड़के ठाली रहे हैं तो एक ट्रेक्टर पर एक यूरुट पर तीर किसान रहते हैं पांच रुपर घंड चलाता है उसको और अच्छी कमाई है है इसमें तो किसान को बहुत फायदा हजार रुपे में लेविल हो जाता हूं किसान खुद कहता है एक हजार रुपे देकर एक हजार गदा पानी पश जाता है तो उसे इत्रा फायदा हो गया और जो पैदावार बढ़ी 25 परसेंट वह अलग रही एक दिन में जो कम से कम ठीक ठाक चला दे हैं तो दस सजार पर कमा लेते हैं कि जोगिष गूंदे में जो मीदे चलाते हैं तो जन्ता जो आसपास के हैं खेत झाल झाल